वेल हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी वेल आज की इस वीडियो में मैं एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक ऐसे हॉरर सर्वाइवर टाइटल को जो की वाकई जबर्दस है जिसकी स्टोरी आपको वाकई पता होनी चाहिए जिसका नाम है और हाँ अगर आपने एक गेम खेली है तो आपको पता होगा और अगर नहीं तो खेलना ज़रूर पागई मज़ा आएगा तो अगर आपको पसंद है इस तरह का कंटेंट तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें तो चलिए शुरू करते हैं कानी की शुरूआत एरिक ले ब्लैंक और उसके बेटे टिमी से होती है जो एर प्लेन में बैठे हुए है फिर तभी उनको एक तेजी से बड़ा जटका लगता है जिससे उनको पता चल जाता है कि प्लेन क्रैश हो गया है जो तेजी से लगातार नीचे गिरता जा रहा है फिर एरिक बेशी की हालत में अपने बेटे टिमी को देखता है जिसको लाल रंग वाला वैक्ती किटनैप करके ले जा रहा है फिर वो पूरी तरह से बेश हो जाता है और थोड़ी दिर बाद जाकता है और देखता है प्लेन में सब लोग मर गए हैं सिर्फ मुझे छोड़ कर और प्लेन पैंसुला के फोरिस्ट में क्रैश हुआ है जिसके बाद एरिक प्लेन से निकल कर टिमी को ढूड़ने जाता है जहां आगे पानी में उसको एक बोट मिलती है जहां कई सारी चीजे लेने के बाद वो दुबारत से फोरिस्ट में जाता है जहां एरिक को एक केव मिलती है फिर वो रसी की मदद से उसके अंदर जाता है और आगे उसको कई सारे नर्भक्षी मिलते हैं जिससे लड़ने के बाद वो केव से निकल जाता है और आगे चलकर एरिक को पता चलता है कि इस जंगल में ऐसे वैसे नरबक्षी नहीं है बलकि म्यूटन नरबक्षी है जिनका कबजा है इस जंगल में और कई जगाओं पर नरबक्षी ने इनसान के सरों को लगडी पे टांग रखा है फिर आगे उसको केव में ड्रॉइंग मिलती है जो टिमी के जिन्दा होने का एक सबूत है जिसके बाद एरिक को केव में एक अंडरग्राउंड फैसलिटी मिलती है यानि की एक लैब जिसको सहारा थेरेपेटिक्स नाम की एक कमपनी करती है जो इसी तरह के अजीबो गरिव एक्सपेरिमेंट के लिए जानी जाती है और इस फोरिस्ट में जितने भी म्यूटेंट्स क्रेचर्स हैं वो इनी की देन है और आगे एरिक को लैब के एक करमचारी की डेड बोडी मिलती है जो करमचारी, रेजिरेक्शन, ओबलिक्स आर्टिफेक्ट का अध्यन कर रहे थे जिसको मिस्टिरियस गुरुप ने बनाया था जिसको एचेंट वन के नाम से भी जाना जाता है और इस आर्टिफेक्ट में मरे हुए को जिन्दा करने की शक्ति है पर उसके लिए तुमको क बेटी मेगन को खो दिया किसी हास्से में और उसकी दैट के बाल वो पागल सा हो गया फिर उसको रेजिरेक्शन ओबलिक्स आर्टिफेक्ट का पता चलता है जिसके जरीए वो अपनी बेटी मेगन को एक बार फिर दुबारा जिन्दा करना चाता है और उसके लिए पहा के वो एक मशीन में रख देता है और फिर एरिक टीमे को दुबारा जिन्दा करने के लिए उस आर्टिफेक्ट का इस्तिमाल करता है पर उससे पहले एरिक को मेगन को ढूड़ना होगा ताकि उसका सेक्रफाइस दे सके फिर वो उसे ढूनता भी है और मेगन उसे एक ज करने से भी एरिक का बेटा टीमी जिन्दा नहीं होता क्योंकि मशीन में जिन्दा बच्चे को डालना होता है और मेगन अब मरी हुई है जिसके बाद एरिक अब्जर्विटरी फैसलिटी में जाता है जहां उसको सेकंड आर्टिफेक्ट पावर अबलिक्स मिलता है जो एक प्रकार का EMPS device है जिससे airplane को नीचे लाया जाता है या कह सकते है crash किया जाता है जिसका मतलब साफ है कि Dr. Matthew Cross नहीं airplane को crash करवाया था फिर वो EMPS device को active कर देता है जिससे एक और plane crash हो जाता है और अब एरिक plane में बैठे किसी passenger का sacrifice करके टिमी को जिन्दा कर सकता है और इस घटन कि एक साल बाद एरिक और टिमी दिखाई देते हैं जो अपनी book को promote करने के लिए एक talk show पर आए हैं जिस book में एरिक ने pencil of forest के अनुबाव का वर्नन किया है और show के दोरान टिमी अचानक से गिर जाता है और बड़े अजीब तरीके से हिलना शुरू कर देता है फिर एरिक उस वो अब बड़ा हो गया है जो अपने apartment में है और side 2 नामक island की जाच कर रहा है और फिर अचानक से टिमी की हालत दुबारा से खराब हो जाती है जैसा कि उस देन हुई थी जिसके साथ ही ये ending यहीं खतम हो जाती है जो कि इस game की good ending थी तो चलिए इस game की bad ending की भी बात कर लेते हैं इस ending की शुरुआत भी वहीं से होती है जब Eric second artifact power ovlix वाले room में जाता है तो वो इसे active नहीं करता बलकि इस machine को shut down कर देता है जिससे वो टिमी के लिए किसी plane को crash नहीं करता और खुशी खुशी अपने बेटे के चकर में हजारों लोगों को नहीं मारता जिसके बाद Eric यह से बाहर आ जाता है और उपर plane को देखता है फिर वो अपने बेटे टिमी की photo को जला देता है जिसके साथ ही यह ending यहीं कतम होती है तो दोस्तों कैसे लगी आपको the forest game की story और इन दोनों ending में से आपको कौन सी ending सबसे ज्याला अच्छी लगी मुझे comment section में जरूर बताएं और son of the forest वो हमें इसी साल खेलने को मिलने वाला है जल्दी और हाँ अगर आपको यह वीडियो जरासी पे अच्छी लगी है तो इस वीडियो को like, share, comment करना ना भूलें और अगर आपके मतलब का content हमारे channel पे मिलता है यानि के red gomer पर तो हमारी family में शामिल जरूर हूए तो मिलते मैं आपसे अगली वीडियो में जब तक के लिए बाबाई